सब्सक्राइब तो मैं चैनल सूरजपरकाश पर मोर अमेजिंग कंटें नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सब लोगों का मेरे चैनल पर दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं कंपेर करने वाला हूं एसूस वीवो बुक अल्ट्रा 15 जिसका मॉडल नमर है दोस्तों के 513 और डेल की तरफ से दें इंस्पिरॉन 5409 दोनों ही लैप्टॉप में दोस्तों आप लोगों को जो है इंटल के 11 जनरेशन के प्रोसेसर देखने को मिल जाएंगे और दोनों ही जो है दोस्तों आप लोग नहीं करने वाला हूं और दोस्तों यह सही भी नहीं है विकुस कमपनीज जो है दोस्तों आपको कभी भी कोई ऐसा जान बूच के बैड प्रोड़क्ट बेचना बिल्कुल नहीं चाहेंगी अगर कुछ बैटरी बैटरी खराब निकलती है तो दोस्तों वह मतलब उनकी नही कुछ नहीं कर सकती है दोस्तों तो ऐसा रहता है अगर मान के चलिए मैंने डेल का खरीदा डेल के कुछ लैफटाप में प्रॉब्लम आ गई हीटिंग मीटिंग या फिर मान के चलिए कि बैटरी खराब हो गई उसकी तो दोस्तों ऐसा नहीं है कि डेल के लाप्टाप आज देखने को मिल जाता है और देल 5-0-9 में आपको देखने को नहीं मिलता है अगे एक प्रिफेरेंस की बात है दोस्तों कुछ लोग होते हैं जिन को चाहिए ननता बागी कुछ लोग यह जैसे होते हैं धो दुडिकर कोई जरुरत आपका डाला हुआ है बाकी बात करता हूं दोस्तों स्क्रीन के sRGB की जो कि एक क्वाइंट हो सकता है कि आप किस चीज़ पर शिफ्ट कर रहे हूं दोस्तों डेल 5409 11th जेनरेशन में सिर्फ एकी मॉडल में available at present है जिसमें आपको सिर्फ आपको सामने देखिए कि आप लोगों को मिल रहा है डेल वाले में जो है आप लोगों को 300 nits के brightness मिलती है वेरास यहां पर जो है दोस्तो आप लोगों को max to max brightness जो है दोस्तो 250 nits देखने को मिलती है विच I think in-house situation काफी fine है और 250 nits आप बाहर जाके काम करेंगे तो भी somewhat sufficient आप लोगों को पढ़ जाएगा तो इतना major consideration नहीं है बात आते हैं दोस्तों graphic card की जो कि मुझे लगता है कि एक point हो सकता है consider करने के लिए यहां पर दोस्तों आप लोगों को जो है xe graphics देखने को मिल जाते हैं क्या बोलते हैं asus के laptop में लेकिन आप लोगों को दोस्तों मैं बता देता हूं कि जो देल का है उसमें सरफ xe graphics देखने को मिलता है लेकिन asus वाले में आप लोगों को दोस्तों mx330 graphic card जो है अलग से देखने को अगर आप कुछ variant ऐसे भी आप लोगों को मिल जाएंगे जहां पर आपको mx330 भी देखने को मिल जाएगा फिर बात करता हूं दोस्तों backlit की तो दोनों keyboard backlit आप लोगों को देखने को मिल जाते हैं वेरियंट की बात करूं तो दोस्तों आप लोगों को asus वाले में जो है i5, i3 और i7 आपको तीनों वेरियंट देखने को मिल जाएंगे storage configuration भी अलग-अलग है आप चाहे तो i3, 256 के साथ जा सकते हैं i5 दोस्तों बहुत ज्यादा configuration के साथ available है 512GB SSD या फिर 256 प्लस 1TB hard disk या फिर आप लोगों को जो है दोस्तों 8GB RAM के साथ और 16GB RAM के साथ भी यही वाली configuration देखने को मिल सकती है इस सब के link जो है मैंने आप लोगों को description box में दे दिया RAM upgradability की बात करूं तो डेल वाला जो है दोस्तों आप लोग 32GB RAM तक upgrade कर सकते हैं दो slot उसमें आप लोगों के पड़े हुए हैं आप लोगों को देखने को मिलती है देल वाले में दोस्तों आप लोगों को जो है लिड सेंसर भी देखने को मिल जाता है जैसे क्या होता है आपका laptop मानके चले जैसी उसकी लिड खोलेंगे तो दोस्तों अपने आप जो है वह चालू हो जाएगा usable RAM दोस्तों किसी भी RGB वाले वाले वेरियंट में आप अगर ले चाहें यहां पर डेल का ले तो आपको लगबग साड़े साथ जी भी तक जो है usable RAM देखने को मिल जाती है आपको most of the cases में यही होगा कि क्यूंकि आपका type C चार्जर आपको यूजरी फोन का होगा जो कि थोड़ा कम wattage का होगा ठीक है तो उससे चार्ज कर रहे हैं तो दोस्तों आपकी laptop में इतनी चार्जिंग हो जाएगी कि आपके laptop का percentage degree नहीं होगा बैटरी का लेखिन आपका ब इससे क्या होगा वो थोड़ा कम हीट फेकर और optimal performance आपको देगा और उसको पता लग जाएगा कि कब आपने टेबल पर रखा हुआ है तो इससे क्या करेगा कि कहीं न कहीं वो जो है दोस्तों ज्यादा ही चोड़ेगा और आपको जो है अच्छी performance देगा तो कहीं न कहीं एक intelligent AI feature आप लोग कह लीजे और storage के बारे में देश्टों देशने में बता दिया था और Dell में एक और चीज़ खास है दोस्तों आप लोगों को Dell cinema करके जो है पूरा 5409 में मिल जाता है तो इससे क्या होता है movie enjoy करना काफी जादा सही रहता है optimized color आपको देखने को मिलते हैं Dell वाल में तीन USB A port है जिसमें दो जो है USB 3.1 Gen 1 है एक USB 2.0 वाला आपको दिया गया है वेरास Dell 5409 में आप लोगों को जो है सिर्फ दो ही port मिलते हैं लेकिन दोनों के दोनों 3.1 Gen 1 आप लोगों को देखने को मिलते हैं फिर उसके बाद बात करूं वेट की तो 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 यह जो आपका VivoBook 15 Ultra है यह आप लोगों को अरॉंड 1.8 kg का देखने को मिलता है और दोस्तों बात करें तो उसकी डेल की तो आपको अरॉंड 1.5 kg का देखने को मिलता है अगे इससे मैटर ऑफ परसनल फिर फिर किसी लोगों के लिए वेट उतना जाधा माइने नहीं करता है उतना जादा म इंडिकेटर LED जो है दोस्तों आप लोगों को देखने को मिलता है तो इससे आप लोगों को पता लग जाएगा कि कब जो है laptop चार्ज हो रहा है नहीं हो रहा है उसके बाद micro SD card दोनों में आप लोगों को देखने को मिलेंगे विच I think is a very good way of increasing your storage at a quick फिर डेल वाले में दोस्तों आप लोगों को जो है थोड़े दो माइक्रोफोन देखने को मिलते हैं जिससे क्या होता है कि जैसे जूम कॉल हो गया आज कल काफी जाता पॉपलर वह रहा है दोस्तों वो जो है आपकी वोईस रिकॉर्डिंग काफी अच्छे जो है सामने वा इंक्लूड दिखा रहा है तो आप लोग खुदी कीजिए बैटरी की बात करो तो तो कहीं न कहीं वीवबुक 15 में 42 वाट आवर की मिल जाती है वेरास डेल वाले में आप लोगों को 53 वाट आवर की बैटरी मिल जाती है तो बैटरी जाता है और बैटरी जाता है उसके बात करें दोस्तों यहां पर वेट की जैसे कि आप लोगों को बता ही चुका हूं कि जो वीवबुक है आप लोगों को काफी जाता वेट में देखने को मिलती है तो दोस्तों आप लोग देखिए यहां पर कलर जो है एक दम रंग भी रंग ये कलर आपको देखने को मिलते हैं थोड़ा ग्रे थोड़ा गोल्ड और बस यही दो-तीन कलर है इसके अंदर वेरास डेल वाले में सिर्फ आपको जो है एक ही कलर देखने को मिल जाता है थाय थाय धन्यों।